ओम गणेशाय नमः। फ्रेंड्स, आप सभी को गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं। गणेश चतुर्थी के दिन सबसे पहले हम गणेश जी को अपने घर लेके आएंगे और उसके बाद हम गणेश जी की स्थापना करेंगे। तो स्थापना किस तरह से करनी है, इसकी बहुत ही सरल विधि मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने गणेश जी के लिए यहाँ पर चौकी लगा ली है। अब चौकी पर हम चावल का आसन लगाकर गणेश जी की स्थापना करेंगे। तो देखिए, इस तरह से हम लोग चावलों का आसन लगा लेंगे और यहाँ पर चावल टूटे हुए नहीं होने चाहिए, अक्षत होने चाहिए। इसके बाद हम लोग गणेश जी को विराजमान करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर हमने गणेश जी को विराजमान कर दिया है। जितने भी दिन के लिए आपने गणेश जी की स्थापना का संकल्प लिया है, उतने दिन तक अब हम गणेश जी को यहीं पर विराजमान रखेंगे। हमें मूर्ति को बिल्कुल भी नहीं हिलाना है। इसके बाद हम करेंगे कलश की स्थापना। तो देखिए, कलश की स्थापना करने के लिए भी हमें चावल का आसन देना है पहले, और गणेश जी के राइट हैंड की तरफ हमें कलश की स्थापना करनी है, यानी गणेश जी के सीधे हाथ की तरफ हमें कलश, कलश की स्थापना करनी है। और कलश में हम लोग हल्दी, चावल, फूल, दुर्वा और सुपारी, ये पांचों चीजें डालेंगे। आप सिक्का भी डाल सकते हैं। और इसके बाद हम लोग कलश में आम के पत्ते लिए हैं मैंने यहाँ पर, तो पांच आम के पत्ते लिए हैं, इन पर टीका लगा लिया है। आपके पास अगर आम के पत्ते ना हो तो आप अशोका के पत्ते या पान के पत्ते लेकर भी कलश की स्थापना कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरह हम कलश की स्थापना करेंगे। यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि कलश की स्थापना गणेश जी के राइट हैंड की तरफ हमें करनी है। उसके बाद चावल का भरा एक पात्र हम कलश के ऊपर रखेंगे और नारियल पर मोली बांधकर फिर हम नारियल को रखेंगे। तो देखिए, नारियल की सीधी साइड, यानी नारियल का जहाँ मुख होता है, ये आंखें जहाँ होती हैं, ये हम अपनी तरफ करेंगे। तो इस तरह से हम नारियल की स्थापना कर देंगे। और अब हम इसके बाद गणेश जी की स्थापना करेंगे। जो छोटे वाले गणेश जी होते हैं उनकी स्थापना की जाएगी इसके बाद। तो यहाँ पर मैं बीच में छोटे वाले गणेश जी की स्थापना कर दूंगी। फ्रेंड्स, गणेश चतुर्थी पर जब हम गणेश जी की स्थापना करते हैं तो एक छोटे से गणेश जी भी हम साथ में स्थापित करते हैं। और इसके साथ ही हम यहाँ पर रिद्धि सिद्धि माता के रूप में यहाँ पर दो सुपारी विराजमान करेंगे। तो देखना, यहाँ पर मैंने दो सुपारियों की स्थापना कर दी है, एक रिद्धि और एक सिद्धि। तो रिद्धि सिद्धि माता के लिए हमने ये सुपारी ले ली है। इस तरह से हमें स्थापना करनी है। तो देखिए, गणेश जी की स्थापना हो चुकी है, रिद्धि सिद्धि मैया की स्थापना हो चुकी है, कलश की स्थापना हो चुकी है। अब हम यहाँ पर दिया प्रज्वलित करेंगे। तो दिए के लिए पहले हमने चावल का आसन दिया है। सीधे हमें चौकी पर दिया, दिया नहीं रखना है, या तो आप पहले फूल रख लें या तो आप चावल रख लें, उसके बाद आपको दिया रखना है। और इसके बाद हम लोग सभी को स्नान करा देंगे, यानी कि शुद्धिकरण करेंगे। तो इसके लिए आप गंगा जल में थोड़ा पानी मिश्रित कर लें और दुर्वा से सभी को छींटे लगा दें। इसके बाद हम लोग दिया जलाएंगे। तो देखिए, हमने दिया जला लिया है। इसके बाद हम लोग सभी को तिलक करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग रोली से तिलक करेंगे, उसके बाद हम लोग चंदन से तिलक करेंगे। हमें सभी को तिलक करना है, रिद्धि मैया, सिद्धि मैया, गणेश जी, कलश पर हम स्वास्तिक का चिन्ह बना देंगे। तो इस तरह से हम सभी को तिलक कर देंगे और हमें दिए को भी तिलक करना है। तो देखिए दिए का विधिवत हम लोग पूजन करेंगे। साथ में जो मूषक हैं, गणेश जी के जो मूषक हैं, हम उनका भी विधिवत पूजन करेंगे। तो इस तरह से हम लोग पूजन करेंगे। साथ ही हम सभी को चावल समर्पित करेंगे। तो यहाँ पर हम सभी को अक्षत समर्पित कर देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम चावल और अक्षत छोटे गणेश जी, बड़े गणेश जी सभी को समर्पित करेंगे। जो भी सामग्री हम लेंगे सभी को समर्पित करेंगे। साथ ही मैंने वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित कर दिया है, सभी को कलावा समर्पित करेंगे हम लोग। भादो मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को गणेश चतुर्थी मनाई जाती है और गणेश चतुर्थी के दिन भगवान श्री गणेश की स्थापना की जाती है घर पे। कुछ लोग एक दिन के लिए स्थापना करते हैं, कुछ लोग तीन दिन के लिए, कुछ पांच दिन के लिए, कुछ सात दिन के लिए, कुछ दस दिन के लिए, इस तरह से स्थापना की जाती है। तो आप जितने भी दिन के लिए स्थापना करें, स्थापना विधि यही सेम रहने वाली है। इसी तरह से हम गणेश जी की स्थापना करते हैं। इसके बाद हम लोग गणेश जी को पुष्प समर्पित करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कुछ गुड़हल के फूल लिए हैं और कुछ गेंदे के फूल लिए हैं। उसके बाद हम लोग दुर्वा घास समर्पित करेंगे। तो फ्रेंड्स, जब भी आप गणेश जी की पूजा करें तो आप दुर्वा घास जरूर समर्पित करें। यहाँ पर आप दुर्वा घास के ग्यारह तार तो जरूर लें, ज्यादा मिल जाए, एक सौ एक मिल जाए, एक सौ आठ मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर हम मूषक देवता को भी दुर्वा घास समर्पित करेंगे। रिद्धि सिद्धि कलश सभी पर हम दुर्वा घास समर्पित कर देंगे। उसके बाद हम लोग जनेऊ समर्पित करेंगे। तो फ्रेंड्स, गणेश चतुर्थी की पूजा में हमें ध्यान रखना है कि जनेऊ हमें जरूर समर्पित करना है गणेश जी को। तो यहाँ पर हम गणेश जी को जनेऊ समर्पित कर देंगे। आप इस जनेऊ को हल्दी से पीले रंग का भी रंग सकते हैं या आप सफेद रंग का भी जनेऊ चढ़ा सकते हैं। इसके बाद जो हमने छोटे गणेश जी विराजमान किए हैं, हम उनकी, उनको भी हम लोग जनेऊ समर्पित करेंगे। फ्रेंड्स, दो गणेश जी इसलिए स्थापित किए जाते हैं क्योंकि एक गणेश जी का विसर्जन किया, कर दिया जाता है और जगह खाली ना रहे, इसलिए दूसरे गणेश जी की फिर पूजा की जाती है। तो इसलिए दो गणेश जी स्थापित किए जाते हैं। फ्रेंड्स, इसके बाद हम लोग भोग प्रसाद चढ़ाएंगे। तो भोग में हम लोग इलायची, नारियल और गुड़, ये चीजें हमें जरूर समर्पित करने हैं गणेश जी को। और ये चीजें जितने दिन की भी आपने स्थापना की है, ये चीजें गणेश जी के पास रखी रहेंगी। इसके साथ ही हमें पंचमेवे का भोग लगाना है। पंचमेवे का भोग आपको डेली लगाना है। और उसके बाद हम लोग अपनी इच्छा के अनुसार मिठाइयों का भोग लगा सकते हैं, फलों का भोग लगा सकते हैं। तो देखिए, मैं यहाँ पर मोदक समर्पित करूंगी। इसके बाद मैं गणेश जी महाराज को जल समर्पित करूंगी। जल आप अवश्य समर्पित करें। और उसके बाद जो भी ऋतु फल आप समर्पित करना चाहते हैं भोग में, आप वो ऋतु फल भी गणेश जी महाराज को समर्पित कर सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से मैंने पांच प्रकार के ऋतु फल लिए हैं। उसके बाद हम लोग धूप दीप दिखाकर आरती करेंगे। तो यहाँ पर मैं कपूर आरती करूंगी। फ्रेंड्स, आप गणेश जी की आरती जरूर करें।
तो इस तरह से हमारी गणेश चतुर्थी की पूजा पूर्ण हो जाएगी। इसी तरह से हमें पूरे दस दिन तक पूजा करनी है और अगले दिन पूजा कैसे करनी है इसका वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगा। इसके बाद हम पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना करेंगे तथा अपनी मनोकामना पूर्ण करने के लिए कामना करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी गणेश जी की स्थापना की बहुत ही सिंपल सी विधि जो मैंने आपके साथ शेयर की। अगर आपको ये विधि पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल my Pacific wall को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ओम गण गणपते नमः।